वेल्कम टू ब्रेंस्टॉमिंग सेशन डेटेट 25 जैनवरी आज आज आम लोग तीन टॉपिक देखेंगे जो मैंने मौनिंग में आपके साथ टेलीग्राम को रुपे शेयर कर दिये थे पहला सेमिकंडक्टर की स्कीम चलती है जिसे हम कहते हैं डिजाइन लिंक इंसेंटिव तो इसके रिगार्डिंग कुछ चीज़े देखेंगे और इससे पहले मैं आपको ब्रेंस्टॉमिंग में और सॉरी में एक सेशन दे चुका हूं सेमिकंडक्टर की पूरी डीटेल में त क्या इसके सामने चालेंजेस हैं नेक्स्ट इस सब केटेगरेशन इशू तो ओबी सी के बारे में तो हम जानते हैं एक कमिटी सैट अप की गई है अब एसी के बारे में भी कंसिटर किया जा रहा है तो उसको जानेंगे तो चलिए पहले टॉपिक पर आते हैं सबसे पहले आपको पता होगा फॉक्स कॉन एंड विदानता का प्रोजेक्ट यह काफी इंपोर्टेंट प्रोजेक्ट था अल्मोस्ट कंसिडर किया जा रहा था 19.5 बिलियन डॉलर का जॉइंट प्रोजेक्ट होगा फॉक्स कॉन एंड विदानता में फॉर्ट चिप मेकिंग अट अल्टिमेटली कुछ इशू हुआ एंड फॉक्स कॉन ने विड्रॉ कर लिया इससे फिर उसने कहा कि हम अकेले इंवेस्ट करेंगे विदानता गुरूप के साथ मिलके नहीं करना है तो यह जो हाई प्रोफाल प्रोजेक्ट था यह फेल हो गया सेकेंड न्यूस आई इसके रिकार्डिंग जब माइक्रों कंप्री ने कहा कि हम लोग इंवेस्ट करेंगे 825 मिलियन डॉलर इंडिया में लेकिन चिप मेकिंग में नहीं टेस्टिंग एंड पैकेजिंग में तो यह दो इंपोर्टेंट न्यूस थी तो इसके बारे में हमने जाना में चीज़ अब यह सोचिए कि एडिया को आगे जरुवत क्या इतना हम लोग सेमिकंड़क्टर चिप मेकिंग इसको प्रोमोट क्यों कर रहे हैं सबसे पहला रिज़न है कि यह बहुत ही हाई-टेक टेक्नोलजी में यूज होती हैं इनके हाई-टेक यूसेज हैं जैसे आज हम लोग बात कर रहे हैं आर्टिफिशल इंटेलिजेंस की तो वहाँ पर इनकी ज़रुद सबसे ज़ादा पड़ती है उसके बिना तो आप कंसिडर ही नहीं कर सकते हम ग्रीन एनरजी ट्रांजिशन की बात करते हैं उसमें भी हमें इन सब की ज़रुद पड़ती है तो हम लोग इसमें सेल्फ रिलाइंड बनना चाहते हैं कि अगर हम लोग dependent है और यह चीज़ हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं तो इसके साथ कुछ malware fit किये जाएं जिससे की spying जासुसी जिससे हम कहते हैं वह की जाए और ऐसे allegations चाइना की कुछ companies पर लगे हैं USA में जैसे Huawei एक company थी तीक है Australia ने इसको निकाल दिया अपने हां सही क्या आप spying कर रहे हो USA ने भी इसको ban कर दिया कि आप spying कर रहे हैं आप हमारे 5G project से बाहर रहे है तो इस तरह के यह हमारे cyber security की threat बन सकता है अगर हमारी import dependency रहती है इस field में तीसा reason है कि पूरा world थोड़ा diversify करना चाहता है this semiconductor and chip making को क्योंकि अगर हम सिर्फ semiconductor की बात करें तो world के 60% semiconductor ताइवान में बनते हैं और इनका जो high-tech usage है especially industrial 4 revolution में जिसे हम IE 4.0 कहते हैं इसमें जितना दाता usage है और 60% concentration आप देख रहे हैं ताइवान में इसलिए मैं आपको बार-बार emphasize करता हूँ जियो political news में भी जब तक USA है वो ताइवान को चाइना के control में नहीं जाने देगा चाइना की control में ताइवान जो क्यों claim करता है अंडर बन चाइना policy यानि कि पूरे world का जो semiconductor का dominance है वो पूरा चाइना के अंडर में जाना तो USA कभी वो चीज़ नहीं होने देगा इसलिए ताइवान थोड़ा सा आँखे दिखा भी लेता है चाइना को next is कि अगर हम advanced chip की बात करें advanced chip मानी जाती है which are below 10 nan nanometer इसका 100% concentration मैं designing की बात ने कर रहा हूं मैं fabrication की बात कर रहा हूं ठीक है पनानी की इसका 100% concentration South Korea में तो diversification करने की जरूरत है कि अगर एक country में कोई problem आ जाए जैसे pandemic आया था supply chain में deception हो गया था Russia Ukraine issue आया था Russia Ukraine अब इन दोरों में से कोई भी important power नहीं है semi conductor chip making में लेकिन Ukraine एक important source है हमारे लिए for supplier of neon जो की एक key input है in semiconductor manufacturing तो इस तरह के supply chain disruption ना हो इसलिए भी हम थोड़ा सा self-land बनना चाहते हैं इसमें और बाकी बाते भी मैंने आपको newspaper panelists के साथ ही बता दीती जैसे हम लोग लेकर स्वरी हम लोग लेकर आए एक Semicon project Semicon India program इसके बारे में हमने बात की थी worth around 10 billion dollar ठीक है इसमें incentives देंगे हम companies को कि अगर आप हमारे यह fabrication unit लगाते हो तो यह आपको मिलेगा ठीक है इसमें कोई ज्यादा अच्छा हमें response मिलानी ठीक हमने financial support देने की भी बात की बड़ हमें इसमें कुछ मिलानी अब इसी के साथ हम लोग लेकर आए एक और that is semiconductor design linked incentive जिससे related यह news article था तो अब मैं design link incentive scheme पर आऊँ उससे पहले मैं आपसे मैं दो-तिन point और discuss करूँगा जब हम लोग इसकी बात कर रहे ना तो यह मैंने आपको means 450 plus में एक lecture दिया था तब मैं explain भी की थी इसकी several stages सबसे पहले आती है chip designing की बात जो आप कह सकते हो कि around 20% इसकी जो पूरी value chain है उसमें 20% designing की बात होती है करता है USA USA करता है लेकिन उसकी बड़ी-बड़ी companies है उन्होंने अपना जो designing research and development base बनाया है research and development base यह इंडिया में बना रखा है काफियत तक ठीक है और even जो कंपनियों में सब्सक्राइब designer भी है जो chip designing बगरा पर work करते हैं वो हमारे ही non-resident Indians है तो आप कह सकते हो कि designing में इंडिया के पास अच्छा खासा base है तो foreign companies का base है लेकिन इंडिया में हैं दूसरा हमारे overall जो इंडियन ओरीजन के people काम कर रहे है वो हमारी हम पर main human capital है designing के बाद second concept निकल कर आता है fabrication का और यही सबसे complex सबसे capital intensive stage होती है ठीक है आप कहा सकते है around 40% supply chain जो supply chain value है वो यही है इसमें काभी processing चीजे यूज की जाती है जैसे etching की जाती है पहले doping की जाती है ठीक है silicon waffers बनाने पड़ते हैं हमें तब जाकर यह इस तरह से जाकर एक chip त्यार होती है बहुत ही highly capital intensive stage होती है यह आप कह सकते हो कि करीब 20 billion dollar तक का खर्चा आ जाता और यही setup करना चाहते देवेदानत और Foxconn जो deal cancel हुई उनकी ठीक है क्योंकि यह सबसे जादा मुश्किल भी है और सबसे जादा financially demanding भी है बट अब देखी जो high-end chips होती है less than 10 nanometer उस पर focus अभी इंडिया को नहीं करना चाहिए इंडिया should keep its focus on low-end fabrication low-end fabrication that is chip जिनकी chip of more than 10 nanometer size हमें इस पर focus करना चाहिए इसके पाद fabrication के पाद next stage आ जाती है assembly, testing and packaging यह वो stage है जहां पर micron invest करना चाहता है यह भी आप कह सकते around 20% यही occupy करती है यही stage तो इसके बाद next stage हमारी आ जाएगी distribution की और इसके बाद जो next step आ जाएगी आपकी वो आ जाएगी end use की यानि कि हमारी जो domestic industries है जैसे suppose कि mobile बना रहा है कोई laptop बना रहा है कि आप अपने यहां पर जो chips बन रही है उनको use कीजे ठीक है थोड़ी सी अगर costly भी है तो भी कीजे कुछ financial incentives वगरा दे दिये जाएंगे आपको बट आप यह जो import chips हैं उनकी हमें usage कम करना है ठीक है तो यहां पर मैंने आपको stages बता दी अब आ जाते हैं हम finally इस topic पर जो हमारा आज का main topic था that is design link incentive इसमें क्या issues phase कर रहे हैं हम लोग तो इसमें यहां पर article में editorial जिन्होंने लिखा था उन्होंने recommend किया था कि कुछ चीजें हमें इसमें change करने की ज़रुरत हैं सबसे पहले हमारे इस पर design link incentive में हमारे तीन major goal थे पहला dependence कम करनी है ठीक है dependence को reduce करना है foreign foreign से जो हम लोग import कर रहे है especially especially from China यहां पर जो dependency है हमारी उसको कम करना है क्योंकि हम लोग जिन strategic यह आप कह लिजे कि जिन defense field में हम use करना चाहते है इन chips को उसमें अगर चाइना से हम लेते हैं तो वह cyber security वाला threat हमेशा से रहेगा malware डाला जा सकता है spying की जा सकती है and so on दूसा हमें global value chain के साथ integrate होना है global value chain के साथ integrate होना यह दूसा गोलता ठीक है इसी scheme का नाम क्या रखा हमने design link incentive तक हम designing वाली stage पर जाधा better काम करें उसका fabrication जैसे दूसी countries में हो रहा है testing वगरा दूसी countries में हो रही है तो यह एक पुरी global value chain बनती है एक country में designing हो गई दूसरे में fabrication हो गई फिर testing हो गई packaging हो गई and use हो गया तो हमें इस chain के साथ integrate होना है ठीक है क्योंकि कोई भी company एक ही country में अपनी सारी चीज़े नहीं लगाती है जैसे अगर किसी चाइना में जब कोविट आया था तो वहां से यह सब disrupt हो गया था और वहां lockdown लगा और पूरे world के industry पे impact हुआ तो global value chain में integrate होना is always better third is we want to make a usage of a comparative advantage हमें अपनी जो हमारे पास जो already advantage है हमें उसका use करना है और advantage कि हमारे हम लोग already designing hub हैं बड़ी-बड़ी world की companies ने हमारी हां पर अपने research and development offices खोल रखें ठीक है उसके अलावा जो हमारे non-resident Indians हैं हमें उनका use करना है ताकि हम अपने यही पर यह ecosystem develop कर सकें तो यह जब scheme आई थी तो तीन major goal हमने set किये थे अपने सामने यह reasons थे अब इसमें issues क्या आ रहे हैं उनकी बात कर लेते हैं इस scheme के launch के बाद भी इसको क्यों ज्यादा receive नहीं कर रही है कोई भी company पहला issue है कि हमने FDI पर barrier लगाया हुआ हुआ है तो यहां पर इसी तरीके से restriction लगाई गई थी कि जो भी company होगी it cannot raise it cannot raise more than 50% of fund via FDI otherwise क्या होगा otherwise उस company की जो ownership होगी वो foreign ownership क्या लाईगी फिर वो domestic company रहा ही नहीं गई और यह promise लिया गया कि आप अपना जो domestic status है यह domestic status है यह maintain करके रखेंगे at least for three years यानि कि अगर आज मैं कोई company start कर रहा हूँ semiconductor के लिए तो मैं तीन साल तक जो भी मेरी company की valuation होगी वो 50% से जादा foreigner hold नहीं कर सकते इसको तीन साल के बाद मैं चाहूँ तो शायद कर सकता हूँ अब अब भी नहीं कर सकता देकिन अब दूसी problem यह है company के पास कि फिर अगर मैं funding चाहिए तो मैं कहां से लौँ हमने उपर देखा बहुत capital intensive है पैसे बहुत चाहिए इसमें तो यहां पर domestic funding की भी कमी है क्योंकि हमने देख लिया कि यह जो सेक्टर है काफी काफी capital intensive है कि 2020 बिलियन डॉलर तक की इसमें आपको funding चाहिए बट यहां पर हमारे पास कोई domestic funding mechanism ही नहीं इतना जो हमें इतनी funding दे सके एक और बात याद रखिए जो fabrication वगरा होते है यह बड़ी sensitive चीज़े होती कई बार आपके पुरी-पुरी investment पानी में चलियाती है नहीं बन पाई जो बनाना चाह रहे थे इसके अंडर में इंसेंटिव दिये गए है they are not sufficient कि मैंने दा हिंदु में discussion के टाइम भी समझाया था आपको कि incentive दिये गए है आपको 15 से लेके 30 करोड तक depending on wearing size but they are not okay तो यह जो cap है इस 15-30 करोड की इसको थोड़ा सा increase करने की ज़रूरत है इसके बाद nodal agency के साथ ही issue था conflict of interest आ रहे थे इसमें अगर आपने newspaper पेनलसीस भी सुना होगा तो आप better relate कर पाएंगे इस topic को otherwise तो फिर सिर्गे उपर से निकल जाएगा जिस्ते है क्याता हूं जो भी follow करो सारे initiative follow करो तो फिक का रहे हैं क्या we need to first पहले we need to focus on broader objective ठीक है अधिक हमें अपना objective थोड़ा सा change करने की ज़रूरत है यहां पर मैंने newspaper analysis के साथ भी आपके साथ discuss किया था कि we should focus कि हमारा advantage का है कहां पर हमारे पास advantage designing में ठीक है तो हमें अभी designing पर focus करना चाहिए फिलाल के लिए ठीक है अपनी manpower जो है उसकी capacity building पर focus करना चाहिए capacity building of manpower क्योंकि यही manpower experience होगी अच्छी earning करेगी funding चुटाएगी और उसके बाद फिर वो खुद अपनी domestic company setup कर सकते हैं जैसे आज lens card की जो owner है दीक है I don't remember his name I think Pew's नाम है वो Microsoft के असाथ work करते थे okay experience gain किया funding gain की और फिर इंडिया आकर lens card शुरू किया and we all know कितने successful रहे है okay now next is कि we should focus on designing stage rather than going for fabrication कि fabrication काफी capital incentive भी है उसके अलावा कि fabrication में एक और चीज़ है कि इसको 24 by 7 water and consistent electricity supply भी चाहिए तो इस तरह का resilient infrastructure भी चाहिए जहां पर एक second के लिए अगर कोई दिक्कत आती है और यह water भी ऐसे नहीं एकदम pure water otherwise आप वो चिप नहीं होना पाएंगे उस तरीके की हमें designing stage पर focus करना चाहिए और global value chain के साथ integration पर focus करना चाहिए हम designing में अपने आपको hub बनाए उसके बाते fabrication अभी यहां हो रहा होता रहे बर तीरे तीरे उन companies को अपनी तरफ अट्रेक करने की कोशिश करें तो यह हमारे कुछ objectives होने चाहिए scheme में तो यह topic complete होता है अगले पर चलते हैं NAM summit पहले NAM summit के बारे में थोड़ा सा origin जान लेते हैं यह तो आपको पता ही है कि यह इस वक्त यूगांडा की capital में हो रहा है और capital का नाम है Kampala अब देखें NAM summit की शुरुवात हुई थी due to cold war ideology एक तरफ था USA जो कह रहा था capitalist ideology होनी चाहिए ठीक है democracy होनी चाहिए और दूसरी तरफ था USSR यह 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 फॉलो कर रहा था communist ideology को और socialism की बात कर रहा था यह यह सरकारी कंपनियों के हाथ में होना चाहिए जबकि capitalist कहते हैं कि नई private sector के हाथ में होना चाहिए वह efficient होते हैं तो इन दोनों के बीज में अब सभी कोशिश कर रहे थी USA और USSR भी कि जादा जादा country अपने camp में आ जाए और उसमें सबसे prominent का अगर कोई country थी तो वह थी इंडिया तोनों ही चाहते थे कि इंडिया अपने-पने camp में आए बट इंडिया ने कहा कि नई हम दोनों को ही पसंद नहीं करते हैं बट कहीना कि थोड़ा tilt हमारा USSR की तरफ जादा था क्योंकि हमने ये 5-year plan वगएरा फिर ये socialism वगएरा की concept freedom struggle की time ही हमने कहा था कि देखिए अगर private के हाथ में सब कुछ जाएगा तो वो तो फिर गरीबी अ मेरी बहुत जाद रहेगी हम बनाना चाहते थे कि गैलिटेरियन सोजाइटी ताकि resources distribute हो सकें सब में fairly तो हमारा tilt कहीं ना कहीं थोड़ा सा USSR की जो socialist type की ideology था ना उस तरफ था indirectly बट ये जो pressure आ रहता लगादार अब देखिए हमने क्या कहा था कि हम non aligned रहना चाहते हैं हमें कि किसी को join नहीं करना पर पाकिस्तान ने खुलके का मैं join करूंगा USA को ठीक है और यही हुआ था कि जब कश्मीर पे invasion हुआ चो आज हम लोग कहते हैं कि इंडिया ने क्यों आदा कश्मीर रखने दिया पाकिस्तान को उसे में fear यही था कि पाकिस्तान था इनके साथ और US UK का प अधिक ऐसी बने थी फिर अब जाके कुछ अत्तक सॉल्व हुई है बट अभी भी पियो के तो है उनके पास अपने अपने ब्लॉग में लेने की बात हुई तो यहाँ पर 1955 में एक बांदूंग कॉन्फरेंस होती है बंदूं कॉन्फरेंस वह भी इंडोनेशिया में यहाँ पर एशिया और अफ्रीका के यह इन रिजन्स में वह कंट्रीज थी जो अभी अभी इंडिपेंडेंट हो रही थी कॉलोनियल पावर से तो यहाँ पर यह सब मिलते हैं उसके बाद 55 के बाद 1961 में बैल ग्रेट कॉन कई कंट्रीज से ब्रेक हो गया इसकी बारी बात हम वर्ल्ड हिस्ट्री में बढ़ते हैं तो यूगे सुलाविया की कैपिटल थी बाल ग्रेट वहाँ पर यह होता है और फिर फाइनली यहाँ पर नैम का फॉर्मिशन होता है तो आब कन्फ्यूज नहीं हो ना चो कंसेप्ट था नैम का वो निकल के आया बांदूं कॉन्फरेंस में बट इक्साटली जब नैम का फॉर्मिशन हुआ तो वो हुआ बाल ग्रेट कॉन्फरेंस में 1961 में 55 में से फिस कंसेप्ट की बात की गई थी अब इसकी फाउंडर्स क थे दूसरे एजिप्ट के नासिर थे नेक्स्ट वॉस निक्रूमा जो की घाना से आते हैं और अब यह नहरू नासिर की फ्रेंड्शिप का इसी वे में समझ जीजिए आप की जब हमने गोवा लिबरेट करने की कोशिश की हमने किसे की थी पॉर्चु किसे की थी राइट प पॉर्चिग्यूस कोई कमजोर पावर तो था नहीं उस टाइम कि हम उससे गोवा इसली छिना लेंगे यहां स्विश के नाल था जिसको नेशनलाइज कर चुके तब तक प्रेसेंट नासिर फॉर्म एजिप्ट इन्होंने इंडिया की मदद हो सके और पॉर्चुगिस की नेवी गोवा ना पहुंच सके इसली इन्होंने स्विश के नल को ब्लॉक करवा दिया था तो यह बात करते हैं हम नहरू नासिर ज जाने कि इजिप्ट ने इंडिया की मदद की थी इन डारिकली ओके ऐसा नहीं है कि नहरू जी जो आजकल चलता है कि जिस दिन नहरू प्रतानमंत्री बने उसे दिन देश का बेडा गर्क हो गया यह यूट्यूब अगरा पर चलता रहता है इस टाइक की चीज़ हैं बट ऐ कोई भी permanent secretariat नहीं है और नहीं इसकी कोई proper founding treaty है या आप कह लिज़े कोई act हो या UN charter की तरह कोई charter हो कुछ नहीं है इसका ठीकि यह ऐसे ही work करता है informally अब इसके members जो है members बहुत सारे 120 countries लेकि इसमें important चीज यह है कि यहाँ पर पैलेस्टीन पैलेस्टीन भी इसका एक member है जबकि पैलेस्टीन यूएन का member नहीं है ठीक है it is a non-un member पैलेस्टीन भी यहाँ पर एक member है क्लियर तो यहां तक इसकी history समझ में आई आपको अगर प्रिलिम्स में से related कुछ points आ जाएं तो अब मैं आता हूँ आपके साथ दूसरी चीज से एक है कि challenges क्या phase कर रहा है लेकि सबसे बड़ा challenge तो यह बना कि जब 1991 में USSR dissolve हो गया यानि कि दो pole हुआ करते थे world में लेकिन अब तो सिर्फ एक ही pole रह गया यानि कि हमारा unilateral world हो गया और एक ही superpower रह गया that is USA तो पहले हम fight कर रहे थे against the bipolar world now हमारी fight अब NAM की fight शुरू हो चुगी थी unipolarity के against ठीक है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि USA का ही dominance रहे पूरे world पे now NAM is fighting against the unipolarity clear इसके बाद दूसरा यह है कि एक बाद फिर से bipolarity bipolarity की fight शुरू हो रही है world में bipolarity is increasing now कैसे मैंने आपको बताया एक तरफ है USA एक तरफ है उसका Europe दोनों मिलके बनाते हैं NATO ठीक है तीसरी तरफ है इसका Israel जो West Asia में है इसके बाद है East Asia में इसके US के कुछ allies जैसे Japan के Korea Australia and so on ठीक है एक तरफ यह section हो गया दूसरी तरफ आईए ए एक तरफ है Russia जिसको isolate करा किया गया है Ukraine war की बज़े से sanction लगाया हुए है दूसरी तरफ है China जो military hatch money को challenge कर रहा है USA की पार-बार पूरे South China Sea में इसने परिशान करके रखा हुआ है मुआ की countries को ठीक है इसका 9-line concept पर के रहा है सब हम चानते है इसके बाद है Iran जिसको again isolate करके रखाया USA ने sanction लगाकर इन तीनों के बीच bonding पड़ती जा रही है और दूसरी तरफ है North Korea जो की अनफिशली सही बटेक nuclear power है जिसे पूरा threat कर रखा है Japan Korea और पूरे जो वो रीजन है उसको एक threat में ले रखाया दूसरी तरफ है Iran जो अपने non-state actors की मदद से non-state actors we know these non-state actors like Hamas we know how the rebels we know Hezbollah इनके through इसे world ने परिशानी कर रखी है और कहीं न कहीं जैसे जैसे इंडिया USA के ज़्यादा close गया है उसी तरीके से पाकिस्तान ज़्यादा करीब आया है इनके और उसी तरीके से साथ में है अफगानिस्तान जो कुछ नहीं तो उसके पास एक motive तो क्लियर है कि मुझे USA पस इंडिया along with some like-minded countries जैसे South Africa जिसने Israel के against case किया ISG में इनका goal यही है कि हम लोग कुछ भी हो जाए लेकिन हम लोग इन power politics में नहीं पढ़ना है हमें एक balance बना के चलना है सभी के बीच बर चाइना का threat इतना जादा है इंडिया के लिए कि यहां पर हमारे लिए neutral रह पाना बहु not going to be that easy तो पहले हम लोगोंने fight किया bipolarity के against फिर USA आ गया तो हमने fight किया unipolarity के against कि हमें unipolar world नहीं चाहिए सबके पास बराबर sign होना चाहिए उसके बाद वापस से हम आ गए है bipolarity जो बढ़ती जा रही है world over ठीक है इसके लावा और नाम क्या करता है human rights की बात करता है आज भी global north versus south का concept valid है नौर्थ में सारे developed countries है colonial powers है जो कभी world को पर rule किया करती थी ठीक है developed versus developing country की issues है यह highly developed है और यहाँ developing countries में social हो political हो economically यह सब underdeveloped है right दूसा नाम fight करता है historical injustice के against एक है जैसे यह जितने भी issues है न चाहे वो पैलेस्टीन का issue हो यह चाहे वो कश्मीर का issue हो यह सब क्या है कि सब जो historically colonial powers के दी हुई problems है जिनका आज तक कोई अंत नहीं हो पाया all these are problems created by the colonial powers so called the developed nations ठीक है तो उसके अलावा इसी में आप climate change को भी जोड़िए आज climate की जो हालत है यह सब किसकी वज़े से industrial revolution जो कहां हुआ इन ही European countries में जो आज developed countries हैं तो इन से developing country अपने अधिकार बिलकुल बराबर से मांगती है we need fund we need technology from you okay जो कि यह लोग देने से मना करते है on the basis of principle of common but differentiated responsibility तो इसमें इस सारी चीज़े आप जोड़ सकते हो कि NAMP के plate पर क्या-क्या है जो वह आपस में discuss कर सकते हैं clear तो इसके अलावा world peace ensure करना development वगएरा वह सब आप पॉइंट में देख सकते हैं यहां पर खतम होता है दूसरा topic अब हम आ जाते हैं आज के तीसरे topic पे that is subcategorization अब दीए subcategorization sequence में चलते हैं we are not directly jumping to that first thing is कि आपने रोहीनी कमिशन के बारे में आप जानते हैं ठीक है रोहीनी कमिशन इसको क्या task दिया गया कि OBC का जो reservation है 27% इसको थोड़ा सा subcategorize करना है मैं exactly नहीं बता रहा हूं क्योंकि अभी तक तो ऐसी कोई report सामने आई नहीं है इसको submit कर दिए government को बट शायद election की बाद हमें इसमें report सामने देखने को मिले बट कही नहीं ऐसा कहा जा रहा है कि यह जो 27% इसको 99% करके बटा जाएगा ठीक है अमंग comparatively forward cast within OBC ठीक है comparatively backward cast within OBC and comparatively most backward cast among OBC ठीक है अब इसी तरह की demands आती है है from SC as well as SD community क्यों जैसे में तेलंगा ना में एक population है मदीगा वो कहते हैं कि हम around 50% SC population है state की बट सारा reservation ले जाती है माला community माला या माला क्योंकि यह comparatively हमसे forward है within SC उच्छी तरह का ST में एक तो आते हैं वो tribes जो कहते हैं कि हमें वाकिए education कुछ नहीं मिला है nothing और दूसरी तरफ आ जाती है मीना community ठीक है जो comparatively काफी forward है बट वो reservation का फायदा लेती है और यह government के खुद के आँख्रे बताते हैं करीब SC के लिए जो भी reservation है उसमें 70% jobs अकेली मीना community ले जाती है तो इसके यह लोग demand कर रहे हैं कि इन में quota within the quota होना चाहिए तो government ने कुछ step लिते हुए SC के लिए सबसे पहले SC के लिए अब यह matter जो है कि क्या sub-categorization किया जा सकता है तो यह तो pending है इस बग सुप्रीम code के पास क्यों pending है उस पर अभी मैं आऊँगा आपके साथ तो यह सुप्रिम कोड में इसके सुनवाई चल रही है वहां पर pending है यह matter बट फिलाल के लिए government ने क्या गहा कि चलिए एक committee बनाते है headed by cabinet secretary इस committee का काम यह होगा कि subcategorization के question ने मच जाईएगा अभी बट ज़रा हमें यह देखके बताइए कि हम ऐसा कोई mechanism device कर सकते हैं कि यह जो most backward community है within SC within SC जो most backward है उन तक government के benefit better तरीके से पहुंच सके तो क्या इसके लिए कोई mechanism design किया जा सकता है ताकि उनके लिए जो schemes चल रही है जो policies उनके लिए बनाई गई है इनके benefit in most backward communities तक भी पहुंच सके and सिब ऐसा ना हो कि within SC में जो थोड़ी से forward communities है उन तक ही वो पूरा benefit रह जाए और 2011 के census के according हमारे यहां around 15% SC population है country में ठीक है अब देखे कई level पर ना state governments ने initiative लिये हैं जैसे हमारे मध्यप्रदेश की अगर हम बात करें तो हमारे यहां मीना community SC में नहीं आती है उसको government ने denotify कर दिया था तो कई वार state governments ने अलग-अलग जगा पर initiatives लिके हैं उसी तरह का एक initiative पंजाब government ने लिया था अब इस case पर हम बात करेंगे उससे पहले मुझे आपको ज़रूरी है बताना वह है constitutional angles अब constitutional angle की जब बात आती है तो you should remember two articles अगर आपने यह नहीं समझे हैं अब तक तो फिर आपकी preparation में थोड़ी सी problem है पहला है हमारा article 341-1 एंड दूसा है हमारा article 341-2 तो यह दोनों article हमें क्या कह रहा है तो आर्टिकल 341 यह president को authorize करता है कि आप governor से consult कर लीजे और उसके बाद आप specify कर सकते हैं कौनसी caste या कौनसी race या tribe ठीक है they will be considered as SC okay deemed to be SC यह provide करता है article 341 clause 1 अब इसी के बाद clause 2 में एक और बात लिख दी गई इसी के साथ that parliament Parliament by law एक law enact करके include कर सकता है या फिर exclude कर सकता है कि SC की list से एक notification के द्वारा एक कोई भी caste को include भी क्या सकता है या exclude भी क्या सकता है ऐसी कोई भी caste जो प्रेसेंट ने specify कि हो उसको अगर include करना है या exclude करना है तो Parliament कर सकता है by enacting a law एक notification साथ चारी करके ठीक है यहां तक यह दो आर्टिकल याद रखना जरूरी है अब इसके बाद जो हमारी national commission for SC है and national commission for ST है यह दोनों क्यों oppose कर रही है इस committee का यह दोनों पूर इसलिए कर रही है कि उनका कहना है कि यह सब फाल्तु चीज़े मत करो अंडर आर्टिकल 16.4 अंडर आर्टिकल 16.4 तो आपको जरूरत नहीं है अगर हम आर्टिकल 16.4 को डिक्टो रीट करें तो उसमें लिखा है that nothing in this article shall prevent the state from making any provision for reservation of appointment or post in favor of any backward class of citizen which in opinion of state is not adequately represented in services under the state okay तो इसी तरह से एक चीज़ इंप्रिमेंट करने की कोशिश की state of पंजाब ने state of पंजाब ठीक है तो यहां पर एक केस जल रहा है state of पंजाब versus देविंदर सिंह यहां पर supreme code ने upheld किया कि हां पंजाब ने जो law बनाया है to sub classify पंजाब में एक law नेक किया था कि हम sub classify कर रहे हैं essays को and we will give preference to the backward class of Balmikis and must have be six must have be six in reservation okay इसने supreme code ने इस case में upheld किया चीज़ को okay तो अब upheld किया है तो ओविसी बात है कि दुबारा challenge भी होगा एक बड़ी bench के पास ठीक है तो दुबारा challenge हुआ और अब यह matter pending पड़ाओ हुआ है Supreme Court की एक बड़ी bench के पास और इसी पर final judgment आना है जो decide करेगा कि क्या sub classification किया चाह सकता है constitutionally allowed है या नहीं but as per legal experts या constitutional experts उनका कहना है कि it is absolutely allowed Parliament को सिफ एक amendment करना होगा constitution में और यह sub categorize किया चाह सकता है but but इसके लिए आपको proof देना होगा और proof कहां से आएगा जब आप proper उनका caste census करा होगे जब तक आप caste census नहीं करा सकते आप यह justify नहीं कर सकते कि हम यह क्यों कर रहे हैं okay तब यह देख लेते हैं कि आखिर arguments क्या है favor वाले क्या कहते हैं कि होना चाहिए और against वाले क्या कहते हैं कि नहीं होना चाहिए तो क्यों नहीं होना चाहिए देखें favor वालों का तो यह कहना है कि देखें within SCB there is high inequality within SCB कुछ communities हैं जो better off है उनके parents अगर आज देखें mother father वो educated है but at the same time कुछ ऐसी community है जिनके parents educated नहीं है उन्हें educational मौकर नहीं मिला है तो यह जो gross inequality है within the caste उसको tackle करने लिए ज़रूरी है इसके लावर reservation में बहुत inequality है कि कुछ ही forward caste है within SCB जैसे डाबी caste यह हैं जिनके father mother वो education काफे time से ले रहे हैं एक generation दो generation से तो उनसे वो बच्चा compete नहीं कर पाता है जो SC में ही दूसरी जगा पर है जिसकी first generation ही अभी education ले रही है तो इनको लगता है कि सब quota quota within the quota is a solution to this problem यह तीन arguments यह लोग देते हैं अगेंस वाले क्या कहते हैं अगेंस वाले कहते हैं कि यह root cause को root cause को tackle नहीं करता है अब root cause क्या है देखिए root cause इनका यह logic है बिल्कुल सही है क्योंकि अगर आप आज जाके government schools की हालत देखें government schools अब यह fact तो हम सब देख चुके हैं कि अधिकता government schools में majority majority government schools में कौन से बच्चे जाते हैं स्टी स्टी के ही जाते हैं कुछ backward area से प्राइवेट स्कूल नहीं है तो top class क्या यह दोनों equally compete कर पाएंगे आगे चलके क्या इनका basic इनके foundation उतने strong हैं दोनों के नहीं न तो root cause क्या है कि आपका जो यह फरजी education system चल रहा जो ACR की report ने ऐसे डराने वाले आंक्टे दियें कि 14-18 साल के बच्चे class 2 का टेक्स ठीक से नहीं पड़ पा रहे हैं ठीक है basic calculation नहीं कर पा रहे हैं mathematics से बहुत बुरे हाल है basic calculation या एक काउं में अगर आप अपना produce भी बेच रहे हो तो उसका calculation नहीं कर सकते हैं इतने बुरे हाल हैं अगर बच्चे इस तरह का education लेंगे इस्कुल में तो फिर बड़े होके क्या करेंगे वह फिर वही हाल होगा a plus p square में ढूंदते रहेंगे extra a b ओकी सो यह solution नहीं है root cause है आपकी education की quality जब तो उस quality का address नहीं करेंगे यह quota किसी काम का नहीं है same for the case with EWS PWS की बात की कि हाँ इनको reservation मिलना चाहिए मिलना चाहिए ठीक है मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए वह argument करते रहो बड़ी problem में इसकी जो poor थे जैसे अधिवया तबर का हमने example देगा अगर आप वह scholarship ही नहीं दे रहे हो उसको पढ़ने के लिए अच्छे से तो वह reservation क्या कर लेगा पहले वह scholarship तो दो कि उसे कहीं और part time job ना करना पड़े 2000 रुबे के लिए तब जाकर उस reservation को benefit ले पाएगा तो जो root cause है इनका that is root cause that is quality education and poverty ठीक है AACR survey ने भी क्या कहा कि 1418 में अधिकतर बच्चे इसकोल के साथ साथ ही part time job करने लगते हैं तो या तो चोटी मोटी दुकान cottage industry में अपने parents का हाथ बटा रहे हैं या खेतों में अपने parents का हाथ बटा रहे हैं तो फिर यह जो root cause है इनको address नहीं करता है तो यह सब quota विदिंदी quota है यह सब फालतों की problem बाते हैं अगर ऐसा कर भी देंगे तो उसमें भी वही होगा कि वह जो most backward cast है ना उसमें भी कुछ जो थोड़े से well off होंगे वह फायदा ले लेंगे बाकी रह जाएंगे तो यह solution नहीं है जरुरत है कि disparity का जो main reason है quality and poverty इसको address किया जाए पहले अगर आप अच्छे quality schools नहीं बना रहे हो तो फिर वह जंगाना ही कभी और ज्यादा backward इस इलाकों की बात करें तो वही community जिसके पाद अच्छे schools नहीं है तो उसका फायदा नहीं उठा पाएगी तो यह logic बिल्कुल ठीग है कि root cause को address करना ज्यादा जरूरी है हमारे लिए that is quality of the schools and education poverty okay and अच्छे schools बनाना most importantly okay तो यह तीन आर्टि प्रनी